अभी आप देख रहे हैं ऊपर की साइड शीट के ऊपर शीट देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से जमी हुई है। ये जो लेमिनेशन है, जब भी आप शेड लगवाएं ये लेमिनेशन उतार के लगाएं। ये सिर्फ इतनी देर के लिए होता है जितने समय। यहाँ पे आप देख सकते हैं Tata Blue Scope की शीट लगी हुई है, 0.47 mm। यहाँ पे जो स्क्रू लगे हैं ये भी टाटा के लगे हैं। छह रुपए का एक स्क्रू है, सेल्फ ड्रिलिंग स्क्रू। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे टाटा की हीट इंसुलेशन के साथ लगी हुई शीट का यहाँ पे शेड बन रहा है। इसकी टोटल डिटेल आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा मैं। कितने रुपए का शेड बना है, कितने रुपए लेबर है, कौन कौन सा मटेरियल लगा है, टोटल डिटेल से बात करने वाला हूं। दोस्तों मेरा नाम है मोली सिंह, आप देख रहे हैं S S fibre glass and fabrication works. दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पे कंक्रीट के सात पिलर बनाए गए हैं, बारह इंच साइज है इनका। इसके ऊपर जो ऊपर टॉप पे जो सरिया, बीम वाला सरिया जो अंदर से निकला है, उसी के साथ कैंची को कनेक्ट किया गया है। और उसके बाद यहाँ पे सात कैंची बनाई गई है जिनका आपस में गैप पंद्रह पंद्रह फीट का है। टोटल लेंथ जो है ये शेड की ये नब्बे फीट है और जो वाइड है, चौड़ाई है, ये चालीस फीट है। कैंची की जो सेंटर हाइट है ये बाईस इंच है और साइड से आप देख सकते हैं पाइप के साथ पाइप मिली हुई है। यहाँ पे ये जो साइज है ये हो जाता है चार इंच। यदि आपको कभी भी शेड बनाना है तो आपको भी इस फार्मूले को अपने दिमाग में रखना है। जो कारीगर हैं वो भी ध्यान कर लें और जो कस्टमर हैं वो भी इस बात को नोट कर लें। शेड में हमेशा दस फीट में नौ इंच की ढलान रहनी चाहिए। यहाँ पे सेंटर से लेके एंड तक बीस फीट साइज है और इसमें पूरी नेट अठारह इंच की ढलान है। ये ढलान यदि आप नहीं रखेंगे, इतना स्लांट नहीं रखेंगे तो इसके अंदर से पानी टपकेगा। जब मॉइस्चर आएगा सर्दी के दिनों में, ओस के दिनों में पानी टपकेगा। यहाँ पे जो ऊपर शीट लगी हुई है, अब मैं आपको शीट दिखा देता हूँ। वैसे यह जो शेड है यह नॉर्मल शेड जो हम बनाते हैं उससे करीब करीब ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव परसेंट महंगा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Tata Blue Scope की शीट लगी हुई है, 0.47 mm थिकनेस है। ये अंदर की साइड शीट की यहाँ से आप देख सकते हैं, ये काफ़ी भारी शीट है और यहाँ पे करीब करीब छः एम एम का या तो दो सूत का हीट इंसुलेशन लगा हुआ है। अब इसका फ़ायदा ये है, यदि आप अलग से हीट इंसुलेशन लगाते हैं तो वो जो है आपकी शीट को ऐसे ऐसे जाएगा, ऐसे अंदर से नहीं जा सकता। जो जो एक्स्ट्रा हीट इंसुलेशन पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट बाजार से लेके आप लगवाते हैं, उसकी लेबर आपको अलग से पड़ती है, मिस्त्री की लेबर बढ़ती है, प्लस वो ऐसे जाएगा यहाँ से, इसके अंदर से स्पेस रह जाएगा, फिर दिक्कत तो वहीं की वहीं रह गई। ठीक है, ये एकदम बगैर जोड़ का हीट इंसुलेशन लगा हुआ है। जितनी लंबी आप शीट लेंगे उतना ही कंप्लीट हीट इंसुलेशन लगा हुआ आएगा। और यहाँ से आप देखेंगे तो ये जो शीट के ऊपर शीट चढ़ती है वहाँ पे हीट इंसुलेशन नहीं होता, शीट के ऊपर शीट बड़े ही आसानी से बैठ जाती है। इसके बाद मैं आपको टप्पे दिखाता हूँ। सेंटर का जो जोड़ है उसके ऊपर लगाने के लिए भी टाटा, वो भी टाटा का ही लगाया गया है। यहाँ पे एक चीज और बताना चाहूंगा आपको, ये यहाँ के ठेकेदार जी हैं जिनके पास ये काम चल रहा है, सुरेंद्र जी। इनका नंबर मैं नीचे दे रहा हूँ, यदि कोई भी शेड से रिलेटेड कोई सवाल जवाब आपको करना है, कोई जानकारी लेनी है तो बहुत बढ़िया काम करते हैं। ये पूरा शेड इन्होंने ही बनाया हुआ है। यहाँ पे आप देखेंगे पूरी शीट जो है इसकी पन्नी निकाल दी गई है। ये जो लेमिनेशन है, जब भी आप शेड लगवाएं ये लेमिनेशन उतार के लगाएं। ये सिर्फ इतनी देर के लिए होता है जितने समय ये जो शीट है कंपनी से होलसेलर के पास आए, होलसेलर से खुदरा वाले के पास आए और खुदरा वाले से हमारे जैसे कस्टमर लोगों के पास शीट पहुंच गई, उतने के लिए ही यह लेमिनेशन दिया जाता है। और इसको उतारना बिल्कुल थोड़े समय बहुत आसान है, बड़ी आसानी से आप इसे ऐसे निकाल सकते हैं। और मेरी एडवाइज है कि आप हमेशा ये जो लेमिनेशन है इसको निकालने के बाद ही शीट को लगाएं, वरना ऐसे लगा देंगे तो दो तीन महीने में ये पूरा जगह जगह से फट जाएगा, दिक्कत आएगी आपको। कैंची जो है यह पूरी दो बाई दो की पाइप की बनी है, अठारह किलो की पाइप है, टाटा की अठारह किलो की पाइप है। साइड में आपको पाइप के ऊपर लगा हुआ मार्का दिखाई दे रहा होगा। और जो परनल लगाए गए हैं ये पूरे डेढ़ तीन के पाइप के हैं, बीस किलो ऊपर वाली परनल वाली पाइप का वेट है। अभी मैं आपको ऊपर से दिखाता हूं, यहाँ पे आप देख सकते हैं जहां पे पाइप का जोड़ है, यहाँ पे डेढ़ इंची दो सूत की पत्ती काट के पूरी वेल्डिंग की गई है ताकि पूरा काम जो है मजबूत रहे। जहां पे भी आप जोड़ देखेंगे ऊपर से पत्ती लगी हुई है। अभी आप देख रहे हैं ऊपर की साइड शीट के ऊपर शीट देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से जमी हुई है। अब दोस्तों आपको एक और सलाह देना चाहूंगा, ये जो काम है यह जो ठेकेदार जो ये काम को कर रहे हैं, पेंट गुरुद्वारा कमेटी ने अलग से करवा के दिया है, पेंट का ठेका साथ में नहीं है। बीस रुपए स्क्वायर फीट इस शेड को बनाने की लेबर है। ये गुरुद्वारे का हो सकता है थोड़ा कम होगा रेट, लेकिन जो नॉर्मल कस्टमर के लिए रेट है वो बीस रुपए स्क्वायर फीट इनका रेट है। नंबर मैंने सुरेंद्र जी का नीचे दिया हुआ है, इस पे कॉल करके आप कोई भी काम की जानकारी लेना चाहें ले सकते हैं। अब दोस्तों बात करेंगे इस शेड की टोटल कॉस्ट की, जिसमें कि ये जो पिलर देख रहे हैं आप कंक्रीट के, ये पिलर भी आ गए, टोटल लोहा भी आ गया, लेबर भी आ गई, टाटा की हीट इंसुलेशन लगी हुई शीट भी आ गई, लोहा पाइप सारी की सारी पाइप जो लगी है यह भी टाटा की है। लेबर सारा माल मटेरियल मिला के विद पेंट सारा माल मटेरियल मिला के एक सौ सत्तर रुपए स्क्वायर फीट आएगी। इस शेड की सारा सामान मिला के टोटल कॉस्ट छह लाख दस हजार रुपए आई है, जिसमें कि मिस्त्री की लेबर भी आ गई, पेंट भी आ गया, साइड के कंक्रीट वाले पिलर भी आ गए, सरिया भी आ गया, सारा कुछ कंप्लीट। लोहा टाटा का, शीट हीट इंसुलेशन वाली Tata Blue Scope की। ये कॉस्ट छह लाख दस हजार रुपए में ये चालीस बाई नब्बे का शेड तैयार हुआ है, और जिसमें अभी धूप नहीं है, नहीं तो मैं आपको टेम्परेचर मीटर से माप करके भी बता देता कि कितना फर्क पड़ता है धूप में। काफी ज्यादा टेम्परेचर इस शेड से डाउन हो जाता है। एक चीज दिखाना भूल गया था, यहाँ पे जो स्क्रू लगे हैं ये भी टाटा के लगे हैं। छह रुपए का एक स्क्रू है, सेल्फ ड्रिलिंग स्क्रू, ये भी टाटा के यूज किए गए हैं। कहीं पे भी माल मटेरियल में कोई कमी नहीं छोड़ी गई है, सारा माल बढ़िया से बढ़िया टाटा का, ए टू जेड सारा माल टाटा का लगाया गया है यहाँ पे। तो दोस्तों टोटल कॉस्ट छह लाख दस हजार रुपए। यदि आप भी अबोहर फाजिलका या यहाँ से 100 किलोमीटर दूर के एरिया में कोई काम करवाना चाहते हैं शेड से रिलेटेड, तो आप सुरेंद्र जी से सीधा संपर्क कर सकते हैं। इनका नंबर मैंने नीचे दिया हुआ है, कोई भी सलाह लेनी हो शेड से रिलेटेड, ये आपको कंप्लीट फोन पे ही सारी डिटेल दे देंगे कि आपके शेड पे कितना खर्चा लगेगा। और अबोहर फाजिलका से 100 से 150 किलोमीटर की रेंज में इनकी टीम काम करती है। आशा करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।